Hello everyone, welcome back to Shape Up Your Life. अगर आप ठीक ठाक नींद लेने के बाद भी फिज़िकली वीक फील करते हैं, इरिटेट बहुत जल्दी हो जाते हैं और आपको लगता है कि आपका फोकस किसी चीज़ पे उतना बढ़िया रह नहीं पाता, तो बुरा नहीं मानिएगा, लेकिन कहीं ना कहीं आपके लाइफस्टाइल में कुछ ना कुछ मिसिंग ज़रूर है, क्योंकि इन सिचुएशंस में हम काफ़ी हेल्पलेस फील करते हैं और हेल्पलेस फील करना हमें इमोशनली ड्रेन कर देता है। कभी ना कभी तो खैर हम सभी थक जाते हैं, लेकिन बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो आठ घंटे भी नहीं, सिर्फ छः या सात घंटे की नींद के साथ भी पूरा दिन एक्टिव और अच्छे मूड में रहते हैं। कभी थकावट उनके चेहरे पे दिखती ही नहीं। और ऐसा मैक्सिमम टाइम मैं अपने साथ फील करती हूँ और उसका डायरेक्ट कनेक्शन है उस हेल्दी लाइफस्टाइल के साथ जो सालों से मैं फॉलो कर रही हूँ। और जब आप सिर्फ कुछ दिनों के लिए नहीं बल्कि हमेशा के लिए कोई अच्छा लाइफस्टाइल फॉलो करते हैं तो आप एनर्जाइज्ड और प्रोडक्टिव ही रहते हैं। और एनर्जी आपकी ठीक-ठाक हमेशा बनी रहे उसके लिए self care इंपॉर्टेंट होता है। और self care की प्रैक्टिस कैसे करते हैं ये हमें कभी किसी स्कूल में नहीं सिखाया गया। और अपनी अपब्रिंगिंग के दौरान भी हमारे खुद के घरों में हमारे पेरेंट्स ने भी हमें हमेशा यही सिखाया है कि फैमिली का ख्याल कैसे रखते हैं। कोई आपको डिसरिस्पेक्ट भी करे, टेकिंग फॉर ग्रांटेड भी ले, लेकिन फिर भी सीधा या उल्टा आपको किसी तरह का कोई जवाब नहीं देना। और इन सभी चीज़ों का आपकी हेल्थ या आपकी एनर्जी पे क्या फ़र्क पड़ेगा ये कभी किसी ने नहीं बताया। और यही रीज़न है कि हम लेडीज़ लो वैल्यू फेस करती हैं। सो एक सिंपल सी चीज़ जो मैंने टाइम रहते समझी वो ये कि सब कुछ आपके एनर्जी लेवल्स पे डिपेंड करता है और एनर्जी एक हैबिट है। बहुत सारी हैबिट्स खुद ही फॉर्म होती हैं जिनके बारे में हमें पता ही नहीं चलता। वैसे भी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता कि आपकी एज क्या है, क्योंकि एनर्जी लेवल्स का एज से कोई कनेक्शन नहीं है। हमारी बॉडी और माइंड वंडरफुल मशीन्स हैं और वो एक साथ काम करते हैं। मतलब अगर आप ये बिलीव करते हैं कि आपकी एनर्जी लो है तो वो लो ही रहेगी। बट उसी सेकंड अगर आप कैपेबल हैं अपने माइंड को स्विच करने में, जिसमें आप ये सोच सकें कि आपके पास इनफ एनर्जी है, तो बिलीव मी अचानक आप एक पावर हाउस बन जाएँगे। Means it's all about your mindset. खैर इसके अलावा बहुत सारी ऐसी चीज़ें हैं जो हमारे एनर्जी लेवल को अप या डाउन करने में पार्टिसिपेट करती हैं। तो आज हम उन सभी फैक्टर्स पे बात करेंगे और उम्मीद करती हूँ कि मैं हर पॉइंट को क्लियरली डिफाइन कर पाऊँगी। अपनी एनर्जी को इंक्रीज़ कैसे करते हैं उससे पहले ये देख लेते हैं कि ऐसी कौन सी चीज़ें हैं जो हमारी एनर्जी को ड्रेन करती हैं।
तो ये जानना बहुत ही ईजी है कि आपकी रूटीन लाइफ में ऐसी कौन सी चीज़ें या ऐसे कौन से लोग हैं जो आपकी एनर्जी को ड्रेन करते हैं। तो उनसे थोड़ा डिस्टेंस मेंटेन करने की प्रैक्टिस करते रहिए। रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ लेना बिल्कुल गलत नहीं होता, पर जब हम काम, फैमिली या सोसाइटी की केयर करते हुए खुद की हेल्थ, खुद की वेलबींग को निगलेक्ट करते हैं, वहाँ सिचुएशंस थोड़ी प्रॉब्लमेटिक ज़रूर हो जाती हैं। दूसरी चीज़, जब आप अननेसेसरली हर चीज़ का मतलब निकालते हैं, यानी ओवर थिंक करते हैं, तो आपकी यही हैबिट आप में एनजाइटी इश्यूज क्रिएट करती है। तो बहुत ही सिंपल सी समझने वाली बात यह है कि आप अपनी एनर्जी को लगातार ड्रेन करते जाते हैं जब आप उन सिचुएशंस को भी होल्ड करने की कोशिश करते हैं जो आपके कंट्रोल में होती ही नहीं। लेकिन इतना ज़रूर कहूँगी कि ओवर स्ट्रेस्ड होने की बजाय अगर आपका माइंड सेट पॉजिटिव रहे तो 99% चांसेस है कि आप किसी भी प्रॉब्लम में से बहुत ही पॉजिटिव वे में बाहर आ सकते हैं। और याद रखिए कि आपकी ज़िंदगी में बहुत सारे चैप्टर्स हैं जिनमें से काफ़ी चैप्टर्स वर्स्ट रहे होंगे और उन्हीं के बारे में सोचते रहने से भी आप उन चैप्टर्स में कुछ भी करेक्शन कर नहीं पाएंगे। सिर्फ और सिर्फ आप अपनी एनर्जी को ही डिप्लीट करेंगे। तो अभी बस सोचना सिर्फ इतना है कि पास्ट कैसा भी था, मैं उसे एक्सेप्ट करती हूँ। और एक जो चीज़ मैं यहाँ पे और जोड़ना चाहूँगी वो है कि कई बार हम एक साथ बहुत सारी चीज़ें ट्राई करते हैं, लेकिन उनमें से अगर एक भी कुछ ढंग से कर नहीं पाते तो ऑब्वियसली डीमोटिवेट हो जाते हैं। तो खुद की एफिशिएंसी को हम खुद ही कम कर देते हैं जब हर वक्त मल्टीटास्कर बनने की कोशिश करते हैं। सो बेटर है कि अपनी स्पीड और स्ट्रेंथ को देखते हुए एक टाइम पे एक ही काम पे फोकस किया जाए। खैर, ये तो हम सभी जानते हैं कि हमारी एनर्जी का मेन सोर्स है खाना, लेकिन उसमें भी थोड़ा डिसिप्लिन ज़रूर होना चाहिए। अदरवाइज़ वही खाना आपको एक्टिव बनाने की बजाय लेथार्जिक बना देगा। तो हम क्या खाते हैं, क्या पीते हैं, इस बारे में हम सबका अवेयर होना बहुत ज़रूरी है। अगर मैं ड्रिंक की बात करूं तो ट्राई कीजिए कि प्लेन पानी, नींबू पानी या फिर ग्रीन टीज़ को प्रेफरेंस दीजिए। शुगरी ड्रिंक आपको इंस्टेंट एनर्जी ज़रूर देते हैं, लेकिन बहुत ही शॉर्ट टाइम तक। लेकिन आप ये भी याद रखिए कि इनसे फास्टली वेट इंक्रीज़ की प्रॉब्लम आपको फेस करनी पड़ सकती है। और अगर आप अपनी एनर्जी इंक्रीज़ करना चाहते हैं तो प्रोसेस्ड फूड का इस्तेमाल कम से कम कीजिए, क्योंकि ये फूड आपको लेज़ी बनाता है। जितना हो सके फाइबर अपनी डाइट में ज़रूर ऐड कीजिए, किसी भी वे में हो, फ्रेश फ्रूट्स, वेजिटेबल्स, मतलब इनका इस्तेमाल अगर डाइट में आप ज़्यादा करते हैं तो आप लाइट फील करेंगे और एनर्जेटिक भी। कुछ ज़्यादा आप नहीं कर सकते ना, तो एक खीरा लंच में और एक डिनर में ज़रूर खाना शुरू कर दीजिए। और ये मैं आपको इसलिए बता रही हूँ कि ये बहुत ईजी वे है अपनी डाइट में फाइबर ऐड करने का। उसके साथ आप कच्चा प्याज खा सकते हैं, कच्चा टमाटर खा सकते हैं। खैर टमाटर तो आजकल काफ़ी महंगे हैं, लेकिन हाँ जब सस्ते हों तो ज़रूर खाना शुरू कीजिए। और ये जो भी चीज़ें मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ, ये वो चीज़ें हैं जो मैंने खुद पे बहुत सालों से एक्सपीरियंस की हैं, जैसे कि स्मॉल मील्स। हम सभी जानते हैं कि खाना कम खाना चाहिए, क्योंकि लार्ज मील्स खाने के बाद आपको नींद आती है। और क्यों आती है?
क्योंकि जब हम बहुत ज़्यादा खा लेते हैं, मतलब जब हम ओवर ईटिंग कर लेते हैं, उसके बाद हमारी बॉडी सारी की सारी एनर्जी उस खाने को डाइजेस्ट करने में लगा देती है और हमारे पास कुछ भी और करने के लिए एनर्जी बचती ही नहीं। और आप ये भी समझ लीजिए कि आपकी बॉडी के पास इतना टाइम और एनर्जी है ही नहीं कि इतने सारे खाने को एक साथ पचा सके। तो वो क्या करती है, उसे आपकी बॉडी की साइड वॉल्स में ही स्टोर कर देती है, यानी कि फैट की फॉर्म में, क्योंकि उसे ये लगता है कि इन फ्यूचर अगर मुझे खाना नहीं मिला तो मैं इस खाने का यूज़ करूँगी। लेकिन अफसोस कि वो दिन कभी आता ही नहीं। इसके अलावा सीड्स या नट्स का इस्तेमाल अपनी डाइट में ज़रूर कीजिए। मैं जानती हूँ कुछ लोग कहेंगे कि ये महंगे होते हैं, हम लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, लेकिन मैं यही कहूँगी कि हाँ, seeds and nuts महंगे ज़रूर होते हैं, लेकिन दवाइयों से सस्ते होते हैं। और अगर आप ये सब चीज़ें डेली बेसिस पे खाते हैं तो आपको मेडिसिन की ज़रूरत पड़ती ही नहीं। प्रोटीन आपकी डाइट में रोटी या राइस से भी कहीं ज़्यादा इंपॉर्टेंट है और प्रोटीन के मेन सोर्सेज क्या हैं वो आप पढ़ भी सकते हैं, मैं भी अपनी वीडियोस में बहुत बार बताती रहती हूँ। तो अपनी डाइट में एक और चीज़ जो मैं आजकल यूज़ कर रही हूँ वो है मिलेट्स। तो मिलेट्स का इस्तेमाल शुरू कर दीजिए, क्योंकि वीट फ्लावर की बजाय ज़्यादा इस्तेमाल रागी, ज्वार और बाजरे का कीजिए। राइस को रिप्लेस कर दीजिए कंगनी, कुटकी, सामा और कुडो मिलेट के साथ, जिनको खाने से आपकी हेल्थ में आप अमेजिंग चेंजेस देखेंगे और कभी आपकी एनर्जी ड्रॉप नहीं होगी। एक और चीज़ जो मैं ऐड करना चाहूँगी वो है एप्पल साइडर विनेगर, जो आपकी डेली डाइट का हिस्सा ज़रूर बन जाना चाहिए, क्योंकि ये आपके ब्लड शुगर लेवल्स को बैलेंस करने के साथ साथ और भी बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स प्रोवाइड करता है और बिना ज़्यादा एफर्ट आप अपना वेट मैनेज रख सकते हैं। याद ना रहे तो रिमाइंडर लगा दीजिए, सुबह कुछ भी खाने से पहले एप्पल साइडर विनेगर ज़रूर ले लीजिए और रात को सोने से पहले ज़रूर लीजिए। ज़्यादा एनर्जी क्रिएट करने के लिए कई बार एनर्जी डालनी भी पड़ती है और यही होता है जब हम वर्कआउट करते हैं। खैर, ओवर एक्सरसाइज आपको थका देती है, लेकिन रोज़ थोड़ी थोड़ी एक्सरसाइज करते रहने से आप हमेशा फिट, एक्टिव और एनर्जेटिक ही फील करेंगे। जिम जाने का मेरा मकसद बस इतना है कि हमेशा अच्छा फील करना चाहती हूँ और सच बताऊँ तो एक्सरसाइज करने के बाद जो सेटिस्फेक्शन मिलती है उसका कोई मुकाबला नहीं। जो लोग जिम जाते हैं उनकी बॉडी में हल्की हल्की पेन हमेशा होती रहती है और वो मसल पेन होती है और ये पेन तकलीफ़ नहीं, रिलीफ देती है। वो कुछ अच्छा करने के बाद की पेन है और सच में मैं इस पेन को बहुत इंजॉय करती हूँ। अब क्योंकि मुझे एक्सरसाइज करना बहुत पसंद है तो इसके बारे में मैं इतना कहूँगी कि एक्सरसाइज करने की आदत आपको इस कदर हो जानी चाहिए कि दो चार दिन अगर नहीं किया तो ज़िंदगी में कुछ कमी सी महसूस ज़रूर होने लगे। मैंने हमेशा कहा है कि एकदम से कुछ ऐसा स्टार्ट मत कर दीजिए जो आपको अच्छा रिजल्ट देने की बजाय आपकी हेल्थ को डैमेज करे। चाहे तो पंद्रह मिनट की वॉक से स्टार्ट कीजिए।
अब यहाँ मैं ये भी जानती हूँ कि जिनको हिलना डुलना बिल्कुल पसंद नहीं है, उनके लिए पंद्रह मिनट की वॉक भी मुश्किल है, लेकिन स्टार्ट करना ही मुश्किल होता है। खुद को हल्का हल्का भी पुश करते रहें तो आगे का रास्ता बहुत आसान हो जाता है और यही रास्ता आपको मेरी तरह धीरे धीरे जिम पहुंचा देता है। और अगर आपको ये लगता है कि एक घंटा सुबह एक्सरसाइज करने के बाद आपको पूरा दिन बैठे रहने का राइट मिल जाता है, तो आप बिल्कुल गलत हैं। बल्कि पूरा दिन आपकी कुछ ना कुछ मूवमेंट ज़रूर होती रहनी चाहिए, तभी आप सही मायने में अपने आप को एक एक्टिव पर्सनालिटी कह सकते हैं। हमारी एनर्जी भी टाइम की ही तरह लिमिटेड होती है और टाइम की ही तरह हम उसे सेव करके नहीं रख सकते। सो अपनी एनर्जी को राइट टाइम पे राइट जगह कंज्यूम करने से वो और इंक्रीज़ हो जाती है। सो इन्वेस्ट कीजिए अपनी एनर्जी उन चीज़ों या उन लोगों में जो आपको अच्छा फील करवाते हैं। और कुछ लोगों को या कुछ चीज़ों को मैं एनर्जी वैम्पायर्स का नाम भी ज़रूर दूंगी, क्योंकि वैम्पायर्स तो ब्लड सक करते हैं, लेकिन ये चीज़ें या ये लोग आपकी एनर्जी सक करते हैं। बहुत सारे ऐसे न्यूज़ चैनल्स भी हैं जो न्यूज़ देने की बजाय डराने का काम ज़्यादा करते हैं, and I suggest stop watching those channels. कुछ लोग आपकी लाइफ में ऐसे होते हैं जिनके लिए आप जितना भी कर लो उनकी कंप्लेंट्स कभी ख़त्म ही नहीं होती, और इस तरह की नेगेटिविटी आपकी पूरी एनर्जी खा जाती है। सो एक डिस्टेंस मेंटेन कीजिए और यहाँ आर्गूमेंट कभी मत कीजिए। और ये वो चीज़ें या वो लोग हैं जो आपको छोटा फील करवाते हैं। तो अगर आप एनर्जेटिक रहना चाहते हैं तो ऐसी चीज़ों और लोगों को अवॉइड करना स्टार्ट कर दीजिए। इन एक्शंस के साथ आप नोटिस करेंगे कि आपकी नींद बहुत अच्छी हो जाएगी, एनर्जी लेवल इंक्रीज़ होगा और आपके स्ट्रेस लेवल को आप डिक्रीज़ होते हुए देखेंगे। हमारी मदर्स ने घर के सारे काम करने हमें बहुत अच्छे से सिखाए, लेकिन इन सभी ड्यूटीज़ को पूरा करने के लिए टाइम मैनेज कैसे करते हैं ये कभी नहीं बताया, क्योंकि वो खुद भी पूरा दिन बस अपनी ड्यूटीज़ में बिजी रहती थी। स्कूल की बात करूं तो स्कूल में भी टाइम मैनेजमेंट कोई ऐसी स्पेशल क्लासेस नहीं हुआ करती थी, लेकिन बात वही है कि जैसे ऐसी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ आपके ज़िम्मे आती जाती हैं, उन्हें करते करते हम खुद भी बहुत कुछ सीख जाते हैं। तो मैंने ये सीखा कि बिना टाइम को मैनेज किए कोई भी दिन आपका प्रोडक्टिव नहीं हो सकता। आपके पास आज क्या-क्या काम है और उसमें से भी इम्पॉर्टेंट क्या है, टॉप टू बॉटम एक लिस्ट रेडी करना बहुत ज़रूरी है। और फिर उससे भी ज़्यादा ज़रूरी है खुद को एक टाइम लिमिट देना कि ये काम इतनी देर में ख़त्म हो जाना चाहिए। ये करने से एक लिमिटेड टाइम में आप बहुत सारे काम ख़त्म कर देते हैं। अदरवाइज़ आप पूरा दिन बिजी ज़रूर रहेंगे लेकिन प्रोडक्टिव कभी नहीं हो पाएंगे। एक पर्सन के लिए आठ से दस घंटे काम करना एक नॉर्मल चीज़ है और उतना ही होना चाहिए।
और इतना काम करने के लिए आपको ब्रेक्स भी चाहिए ताकि आप खुद को चार्ज कर सकें। लेकिन ट्रस्ट मी, अगर आप प्लानिंग के साथ चीज़ें करें तो आपको एक पॉजिटिव एनर्जी ज़रूर मिलेगी, क्योंकि आप बिना ज़्यादा थके अपनी जॉब कर रहे हो और वो भी खुश मन से। आज हम यहाँ एनर्जी की बात कर रहे हैं जो कि आपको कहीं बाहर से अपनी बॉडी में फिल नहीं करनी है, क्योंकि एनर्जी हमारे अंदर ही है पर उसे भी चार्ज करने की ज़रूरत पड़ती है जब वो लो हो जाती है। सेम हमारे फ़ोन्स या गैजेट्स की तरह, फ़ोन में भी ऑलरेडी बैटरी होती है लेकिन उसे भी चार्ज करना पड़ता है जब वो बैटरी लो हो जाती है। तो अपनी बॉडी की स्ट्रेंथ और रिस्पॉन्सिबिलिटी के अकॉर्डिंगली छः, सात या आठ घंटे की नींद ज़रूर लीजिए। पावर नैप के बारे में भी हम सभी जानते हैं, तो ट्वेंटी मिनट्स का वो पावर नैप आपको फुल चार्ज कर देता है। दिन के वक्त ज़्यादा सोना मेरे ख्याल से हमें लेज़ी बनाता है। अगर आपके पास करने के लिए बहुत सारा काम है और आपके पास उतनी एनर्जी नहीं आप फील कर रहे, तो एक झटपट वाला नैप ज़रूर ले लेना चाहिए। मैं भी बहुत बार ऐसा कर लेती हूँ। सेकेंड चीज़ है मेडिटेशन। अगर आपको लगता है कि आप सिर्फ दिन में एक ही बार मेडिटेशन कर सकते हैं तो नहीं, ऐसा नहीं है। मैं तो कहूँगी इंस्टेंट एनर्जी बूस्ट हो जाती है जब हम मेडिटेशन करते हैं, जो कि दिन के किसी भी वक्त की जा सकती है। और मैं आपको झूठ नहीं कहूँगी, इंस्टेंट एनर्जी के लिए मैं बहुत बार मेडिटेशन, लेकिन काफ़ी बार मैं कॉफ़ी का इस्तेमाल भी करती हूँ, यानी कि ब्लैक कॉफ़ी। मैं आपको सजेस्ट नहीं करूँगी क्योंकि कैफ़ीन है तो मैं कैफ़ीन आपको यहाँ सजेस्ट करने के लिए नहीं बैठी हूँ, लेकिन हाँ झूठ नहीं बोलूँगी, मैं ब्लैक कॉफ़ी डेली पीती हूँ। तो बस यही कुछ पॉइंट्स थे जो मेरी समझ में आए, मुझे आपके साथ शेयर करने चाहिए। एंड आई थिंक इतना कहना काफ़ी होगा कि आप अपनी एनर्जी को स्टोर करके तो नहीं रख सकते, लेकिन सही टाइम पे सही जगह पे एनर्जी का यूज़ करने से और एनर्जी प्रोड्यूस ज़रूर कर सकते हैं, जो आपको हेल्दी, फिट और एक्टिव रहने में काफ़ी हेल्प करती है। तो चलिए आज के लिए इतना ज्ञान काफ़ी है। मिलूंगी नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye bye, take care and stay healthy.